Hello friends, binary tube Prayagraj में आप सभी का स्वागत है। मैं अनुपमा चौहान आज के इस वीडियो में आप लोगों को Tally ERP 9 के बारे में बताने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, आज आप लोग जो सीखेंगे Tally ERP 9, ये आप लोग को GST के साथ बताई जाएगी। और इससे पहले कि मैं टैली के बारे में कुछ आप लोग को बताऊं, सबसे पहले मैं आप लोग को बताना चाहूँगी फ्रेंड्स कि टैली आपके लिए क्यों सीखना ज़रूरी है, आज के टाइम में क्यों ही टैली इतना ज़्यादा ट्रेंड में आ चुका है और टैली करने के बाद हमारे क्या क्या फ़ायदे हैं, इसके हमारे क्या क्या डिसएडवांटेजेस हैं और इसके सारे intro, सारे डिटेल्स आपको स्टेप बाय स्टेप मैं आज के आपके इस वीडियो में बताऊंगी। I hope कि आपको मेरा ये आज का ये वीडियो बहुत पसंद आए। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने कहा कि आज आप लोग को मैं Tally ERP 9 वो भी GST के साथ बताऊंगी। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि टैली है क्या चीज़। तो फ्रेंड्स, टैली एक एप्लीकेशन है, सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन, जो कि आपके डेस्कटॉप पे, आपके लैपटॉप पे और आपके जैसे कि कोई भी ऐसा आप गैजेट यूज़ करते हो उसमें आप इसको यूज़ कर सकते हो। ये एक तरह का अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है जो कि इंटरनेशनल लेवल पे इसका यूज़ होता है। फ्रेंड्स, ये आपका टैली जो ये आपका एप्लीकेशन, ये पहला ऐसा एप्लीकेशन है जो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर के लिए बनाया गया था। और इसके आने के बाद जो हम लोग अकाउंटिंग के काम को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान होते थे, जिसके लिए हमें बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता था, इससे बहुत सारी प्रॉब्लम्स दूर हो गई। इनफैक्ट इस एप्लीकेशन आने के वजह से बहुत सारे लोगों को जो कि बहुत ज़्यादा एजुकेटेड नहीं होते थे, जो थोड़े बहुत एजुकेटेड होते थे और साथ में अगर ये एप्लीकेशन यूज़ करना या चलाना सीख लेते थे तो उनके लिए बहुत ही बेनिफिशियल हुआ। बेनिफिशियल इसलिए रहा क्योंकि उन्होंने जब इसे सीखा तो कम से कम मिनिमम 10,000 to 15,000 per month की सैलरी वाली जॉब उनको ईजिली अवेलेबल हो गई। फ्रेंड्स, आज के टाइम में आपको पता है कि अब धीरे धीरे जो हमारा ये कंट्री है, हमारे ये वर्ल्ड, ऑल ओवर वर्ल्ड अब जो है धीरे धीरे डिजिटाइजेशन की ओर बढ़ता जा रहा है। मतलब अब सब कुछ हम लोग जो है टोटली डिजिटली हम लोग करते जा रहे हैं। मतलब अब हम लोग चाहे पढ़ना लिखना हो, चाहे ऑफिस का काम करना हो, यहाँ तक कि हमें लाइफ में कोई भी चीज़ करना हो, यहाँ तक कि हम कोई ट्रांजैक्शन भी करते हैं, तो ये सारा कुछ अब धीरे धीरे हम लोग डिजिटली जो है डिपेंडेंट हो चुके हैं। फ्रेंड्स, अगर मैं आपको ये कहूँ कि हमारी लाइफ का एक बहुत बड़ा हिस्सा बन गया है ये डिजिटाइजेशन, तो इसमें कुछ भी गलत नहीं है। और जब बात डिजिटाइजेशन की हो ही रही है तो अकाउंटिंग के मामले में भला हम क्यों पीछे रहें। फ्रेंड्स, अगर बात करें Tally ERP 9 की, तो टैली तो बहुत पहले से आया है और ये टाइम टू टाइम इसमें बहुत सारी चेंजेस आई हैं, बहुत बार ये अपडेट हुआ है और इसके अपडेट होने के वजह से ही आप लोगों का काम और भी ज़्यादा आसान होता गया है।
फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगी, अगर जैसे आप Tally सीख लेते हो तो आप छोटी बड़ी किसी भी कंपनी में आपको ईजिली जॉब मिल सकती है Tally से, क्योंकि अगर आपको Tally अच्छे से आता है तो। और फ्रेंड्स, अगर आप मान लीजिए किसी कंपनी में या किसी भी जॉब में नहीं करना चाहते, आपका खुद का अपना बिजनेस है या छोटी मोटी कोई शॉप भी है, तो वहाँ भी आप लोग Tally का यूज़ कर सकते हो, ईजिली आप अपने अकाउंट्स को मैनेज कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने Tally के बारे में थोड़ा बहुत सुना है तो ये सोचते हैं कि Tally तो हमारे बस की बात ही नहीं है, क्योंकि Tally ज़्यादातर अकाउंटिंग बेस्ड सॉफ्टवेयर है और इस एप्लीकेशन को सिर्फ वही यूज़ कर सकता है जो कॉमर्स साइड। तो फ्रेंड्स, मैं आपकी ये गलतफहमी भी दूर करना चाहूँगी कि ऐसा कुछ भी नहीं है। Tally एप्लीकेशन सीखने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप कॉमर्स बैकग्राउंड से बिलोंग करें या फिर आप जो है साइंस के हो या आर्ट्स के हो। ठीक है, अगर आप आर्ट्स के हैं तो भी सीख सकते हैं, साइंस साइड के हैं तो भी सीख सकते हैं, और अगर आप कॉमर्स साइड के हैं तो भी सीख सकते हैं। इनफैक्ट फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगी, बहुत सारे जो कॉमर्स के स्टूडेंट होते हैं जब वो Tally यूज़ करते हैं, चलाने लगते हैं, Tally पे काम करने लगते हैं, तब उनको रियलाइज़ होता है कि उन्होंने जो कॉमर्स में अकाउंटेंसी सीखा उससे कितना अलग डिफरेंट है। जबकि फ्रेंड्स, इसीलिए मैं कह रही हूँ कि वो हम जो है थ्योरेटिकल चीज़ें सीखते हैं और यहाँ पे हम उसी चीज़ को प्रैक्टिकली करते हैं। जब आप प्रैक्टिकली किसी चीज़ को आप करते हो तो आप खुद ही इस चीज़ को महसूस कर सकते हैं फ्रेंड्स कि वो आपने जो थ्योरेटिकली पढ़ा और जो आपने प्रैक्टिकली किया उन दोनों में कितना कुछ डिफरेंस है। इसी वजह से फ्रेंड्स, मैं आप लोग को ये बात दावे के साथ कह सकती हूँ कि अगर आप लोग Tally एप्लीकेशन सीख जाते हो तो आपके लिए इस बात की जॉब को लेकर रोने के, परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आजकल Tally के वजह से इस फील्ड में बहुत ज़्यादा डिमांड भी है। तो आप लोग को मैं तो यही सजेस्ट करूँगी कि आप लोग को Tally एप्लीकेशन ज़रूर से सीखना चाहिए। और I hope कि मेरे इस वीडियो के साथ से आप लोग को काफ़ी यूज़फुल एंड जो है मोटिवेट, मतलब बहुत ही इंफॉर्मेशन वाली, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप लोग को मिले, जिससे कि आप लोग को काफ़ी हेल्प मिले। ठीक है फ्रेंड्स, वैसे तो पिछले कई सालों में मैंने कई सारे स्टूडेंट्स मेरे पास ऐसे आए जिनको ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, हार्डली वो 10th या 12th ही पास आउट थे, वो भी स्कूल के, वो भी जैसे गांव के स्कूल से, जहां आप समझ सकते हैं थोड़ा सा एजुकेशन बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट नहीं होता है, बहुत ज़्यादा, हालांकि मैं ऐसा नहीं कह सकती क्योंकि कहीं कहीं पढ़ने वाले के ऊपर होता है, अगर आप अच्छा पढ़ते हो तो आप अच्छा कर सकते हो, नहीं अगर आप इंटरेस्ट दिखाते हो तो नहीं कर सकते, तो बात की बात है। लेकिन ऐसे लोग आए जिन्होंने मतलब 10th और 12th की डिग्रीज थी पर उतनी नॉलेज नहीं थी, लेकिन फिर भी उन्होंने आके जब Tally सीखा तो Tally सीखने के बाद उन्हें आज के टाइम में अच्छी खासी जॉब मिल गई, जो कम से कम उनकी 10,000 से स्टार्ट हुई और आज के डेट में 15,000 to 20,000 experience होने के बाद इतना वो मंथली कम से कम अर्न करके लेके जाए। इवन इस कोरोना काल में भी सोचिए, कोरोना काल में आप लोग को पता ही फ्रेंड्स कि जॉब की कितनी ज़्यादा मारा मारी है, और तो और अब तो वर्क फ्रॉम होम का भी ट्रेंड चल पड़ा है। तो ऐसे में फ्रेंड्स अगर आपको Tally आता है तो आप वर्क फ्रॉम होम भी काम कर सकते हो। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप ऑफिस में ही जाके करो तो कर पाओगे, आप वर्क फ्रॉम होम नहीं कर सकते। तो ये सारे जो आपके बेनिफिट्स मिलते हैं ये आपको Tally की मदद से ही मिलते हैं। एक बात और मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर आप Tally आपने सीखा है तो इस एप्लीकेशन की मदद से आप दुनिया का कोई भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर ईजिली आप हैंडल कर सकते हो। क्योंकि फ्रेंड्स जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, Tally एप्लीकेशन जो है ये हमारा सबसे पहला अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है और ये इंटरनेशनल लेवल पे यूज़ किया जाता है। It means friends कि अगर आपको Tally आ गया तो आपके लिए कोई भी एप्लीकेशन यूज़ करना मुश्किल नहीं होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये तो बात हो गई Tally एप्लीकेशन के बारे में। अब बात करते हैं Tally एप्लीकेशन जो है हमारा, जिसका नाम हमारा Tally है, ठीक है। इसके साथ आप देख सकते हो यहाँ मैंने ERP 9 लिखा है। इस ERP 9 का मतलब क्या है, तो फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगी ERP का फुल फॉर्म होता है एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग और 9 इसका वर्जन है। इसका स्पेलिंग कुछ इस तरह से होता है, आइए देखते हैं। Enterprise resource planning. Friends 9 version इस नेम है इसका, क्योंकि फ्रेंड्स अभी ये बहुत टाइम से चल रहा है और जब भी इसका वर्जन अपडेट होता है तो ये आपको अलग अलग वर्जन के साथ मिलता है। और जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने हेडिंग में साफ साफ दिया है GST। तो फ्रेंड्स आप जानते हो कि 2017 जुलाई से जब से हमारे GST लागू हुआ है तभी से हमारे GST में भी ये इंक्लूड हो चुका है, जिससे कि आप लोग अगर Tally पे काम करते हो, अकाउंटिंग करते हो तो GST के लिए आप लोग को इधर उधर परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग को पता होगा कि GST में कम से कम 18 टाइप के टैक्सेस इंक्लूड होते हैं। ठीक है, छोटे बड़े कई ऐसे सारे टैक्सेस हैं जो उसे मिला करके GST में इंक्लूड होते हैं। GST क्या है अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, GST का मतलब होता है गुड्स एंड सर्विस टैक्स। ठीक है friends, goods and service टैक्स। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये तो हो गई आपकी बेसिक जानकारी कि Tally क्या चीज़ है, Tally आपका किस लिए यूज़ होता है। जैसा कि मैंने कहा ये अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है, तो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर होने की वजह से इसमें आप लोगों के लिए अकाउंट सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और फ्रेंड्स एक बात और मैं बता दूं कि इसमें जो आपको अकाउंट सीखना है वो आप अगर बेसिक भी सीख लेते हो तो उससे भी आपको धीरे धीरे जब आप स्टेप बाय स्टेप आप Tally में आगे बढ़ोगे और काम करने लगोगे तो आपको ये चीज़ सारी चीज़ें खुद ब खुद समझ में आने लगेगी, तो ज़्यादा इसमें आपको परेशानी नहीं होगी। ठीक है फ्रेंड्स, और अकाउंटिंग जो आप सीखोगे इसमें मैं आपको सारा कुछ स्टेप बाय स्टेप जो है सारे मेथड सारे फीचर्स के साथ मैं आपको बताऊंगी। Tally के एक एक आपको पॉइंट्स बताऊंगी, Tally कैसे कैसे यूज़ करते हैं, उसके शॉर्टकट्स क्या होते हैं, वो सारा कुछ बताऊंगी, जिससे कि आप लोग के लिए और भी ज़्यादा इस पे काम करना आसान हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट या कमेंट हो तो आप हमारे वीडियो सेक्शन में कमेंट भी करके बता सकते हैं कि ऐसा क्या चीज़ था जो आपको नहीं समझ में आया है, जिससे कि मैं आपको ईजिली आपके डाउट्स क्लियर कर सकूं। तो अब बात करते हैं हमारे अकाउंट्स की ओर चलते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि Tally अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर तो अकाउंट सीखना भी ज़रूरी है। तो अब बात करते हैं फ्रेंड्स कि अकाउंटिंग क्या चीज़ है। ठीक है, आइए बात करते हैं अब अकाउंटिंग की। अकाउंट्स, ठीक है फ्रेंड्स, इसको शॉर्ट में हम लोग कुछ इस तरह से लिखते हैं। ठीक है, फिलहाल यहाँ पे आप लोग को शॉर्टकट की ज़रूरत नहीं है कि आप इस तरह लिखें। ये तो मैंने, बहुत लोग होते हैं जो ऐसे ए ऑब्लिक कर सी करके लिखा होता है तो उनको समझ में नहीं आता कि है क्या चीज़, तो इसलिए मैंने यहाँ पे बता दिया कि इसको अकाउंटिंग कहते हैं और शॉर्ट में इसको ऐसा लिखते हैं। ठीक है, तो अब बात करते हैं अकाउंट्स की। तो अकाउंट्स क्या चीज़ होता है, ठीक है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें पता होगा कि अकाउंट्स क्या है और बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे जिन्हें नहीं पता कि अकाउंट्स क्या है। ठीक है, तो आइए फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपके थोड़े बहुत जो भी स्टार्टिंग के डाउट्स हैं वो मैं क्लियर करती हूँ। तो अकाउंट्स जो होता है, अकाउंट्स का मतलब होता है, अगर एक शब्द में इसे मैं डिस्क्राइब करना चाहूँ तो मैं सिंपली इसे खाता कहूँगी। ठीक है फ्रेंड्स, खाता एक ऐसी जगह जहाँ पर हम अपने सारे लेन देन की जानकारी एक साथ एक जगह पे बहुत ही व्यवस्थित ढंग से ठीक है, बहुत ही अच्छे तरह से हम उसे रिकॉर्ड करके रखते हैं, यानी कि उसे मेंटेन करके रखते हैं टाइम के साथ, डेट के साथ। इसमें आप पूरे साल का भी जो देख सकते हो, महीने का भी देख सकते हो, लास्ट ईयर का भी देख सकते हो। इसमें आपको ये सारी फैसिलिटी मिलती है। ठीक है फ्रेंड्स, और इससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं फ्रेंड्स, जैसे कि आपके अकाउंट स्टार्ट करने से पहले जो आप ये Tally एप्लीकेशन यूज़ करते हो, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही कहा था कि इसके बहुत सारे बेनिफिट्स भी हैं, लेकिन इसके डिसएडवांटेज की अगर बात करें तो बहुत ही थोड़े बहुत हैं। डिसएडवांटेज इतने नहीं है कि जिससे कि आपको डिसअपॉइंट होना पड़े। हालांकि दुनिया में ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिसका डिसएडवांटेज ना हो। वैसे तो हमारे एप्लीकेशन जो है इसका बहुत सारे बेनिफिट्स ही हैं, बस एक दो छोटी छोटी डिसएडवांटेज को छोड़ करके। जैसे कि अगर बात करें Tally एप्लीकेशन की, तो Tally क्या है कि आपका सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है। कहाँ पहले आप लोग जो है मैनुअल मेथड से आप लोग अकाउंटिंग मैनेज करते थे और कहाँ आप Tally के मदद से आप लोग इसको डिजिटली मैनेज करते हो, यानी कि आप अपने डेस्कटॉप पे एक एप्लीकेशन के माध्यम से Tally पे आप जो है ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरीके से काम कर सकते हो। और इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसके डेटा को जो है इसका बैकअप बना के भी स्टोर कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग की अगर बात करें तो जो हमारा मैनुअल मेथड होता था उसमें क्या होता था फ्रेंड्स कि आप लोग जो है किसी रजिस्टर में सारे जो है एंट्रीज़ करते थे और एंट्रीज़ करने के दौरान कई बार छोटी मोटी गलतियां भी होती थी, जिससे कि पूरा का पूरा अकाउंट्स ही आपका गड़बड़ हो जाता था। ठीक है, और उसे समझना उसे ठीक करने में बहुत दिक्कत होती थी। लेकिन Tally एप्लीकेशन में ऐसा नहीं है। Tally एप्लीकेशन क्या है, आपके टाइम को बचाता है। और वहीं जब आप अपने पुराने तरीके से करते थे तो वहाँ पे बाकायदा आपके ऑफिस भी जाना पड़ता था, आपको वहाँ पे बैठ के अपना पूरा पूरा अकाउंट्स भी चेक करना पड़ता था, उसके एक एक चीज़ें एक एक बारीक तरीके से उसको देखना पड़ता था। ठीक है, उसके रिकॉर्ड्स को बहुत ही संभाल के रखना पड़ता था, कहीं एक्सीडेंटली उसे पानी अगर गिर गया तो इंक फैल गया, या अगर उसके जैसे पुराने हो गए तो कहीं उसके पन्ने ना सड़ने लगें या फटने लगें, या फिर जैसे चूहे उसको बर्बाद ना कर दें, या एक्सीडेंटली मान लीजिए आग लग गई या किसी ने चोरी कर लिया, ऐसे बहुत सारी दिक्कतें आती थीं। ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन अगर Tally एप्लीकेशन की बात करूं तो Tally एप्लीकेशन क्योंकि आपके सिस्टम पे वर्क होता है, यानी कि आप इसे कभी भी कहीं से भी चालू कर सकते हो। मान लीजिए जैसे मैं अपने ऑफिस के लैपटॉप पे मैं Tally का काम कर रही हूँ और अभी मैं किसी रीज़न से मैंने छुट्टी ले लिया और मैं घर पे हूँ और सडनली मुझे इमरजेंसी के तौर पे मुझे Tally के कुछ एंट्रीज जो है अपडेट करनी है, तो उस वक्त मुझे अगर अब ऐसा तो नहीं है कि मैं ऑफिस तुरंत चली जाऊँगी, नहीं, मुझे उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि मैं क्या करूँगी, मैं अपने खुद के अपने घर के लैपटॉप या डेस्कटॉप पे तुरंत Tally एप्लीकेशन को ओपन करूँगी, अपने कंपनी को ओपन करूँगी और तो वहाँ पे मैं ईज़िली वहाँ के अपने कंपनी के या अपने जॉब से रिलेटेड जो भी हमारी एंट्रीज़ है उसे तुरंत मैं वहीं से उसे अपडेट कर दूँ, जिससे कि हमारा टाइम भी बचा, हमारी छुट्टी भी वेस्ट नहीं गई और हमारे ऑफिस की जो इमरजेंसी थी वो भी दूर हो गई।
ठीक है फ्रेंड, तो ये बड़े अच्छे फ़ायदे हैं इसके। जैसा कि मैंने आपको कहा वर्क फ्रॉम होम भी कर सकते हैं, इसका मतलब ये है कि आप ऑफिस के साथ साथ अगर घर पर रह के भी काम करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, उसके लिए भी आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, और बेस्ट पार्ट इसका ये है कि आप इसको ऑनलाइन जब चाहो जहाँ चाहो किसी भी सिस्टम के थ्रू आप देख सकते हो। पासवर्ड प्रोटेक्टेड होता ही है, आप इसमें डबल प्रोटेक्शन लगा सकते हो जिससे कि आपका कोई भी इसमें डेटा को लीक ना कर सके। टाइम टू टाइम अपडेट करना ज़रूरी होता है। फ्रेंड्स, आप जानते हो आज की डेट में अगर हम कोई गैजेट यूज़ करते हैं तो हमें उसे टाइम टू टाइम उसका पासवर्ड चेंज करना पड़ता है। तो आप इसे एज अ डिसएडवांटेज समझ सकते हो कि हमें टाइम टू टाइम इसका पासवर्ड चेंज करना पड़े, सिक्योरिटी को चेक करना पड़े। ठीक है, वो करना तो खैर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और दूसरी चीज़ ये है कि अगर इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम हो गई, ठीक है, तो वो इतनी बड़ी इशू तो नहीं है क्योंकि आपके डेस्कटॉप में बैकअप भी होता है। ठीक है फ्रेंड्स, आपके लैपटॉप का भी पास भी बैकअप होता है और इसके डेटा का आप दो जगह तीन जगह जैसा भी चाहें आप वैसे बैकअप बना के आप इसको रख सकते हैं। ऑनलाइन होने की वजह से अगर इन केस अगर आपका जो है सिस्टम डैमेज भी हो गया तभी भी आप दूसरे डेस्कटॉप या दूसरे लैपटॉप के थ्रू आप इसे ओपन करके इसके डेटा को ईजिली रिट्राइव कर सकते हो। हाँ, अगर आपने ऑफलाइन थोड़ा वर्क किया तो उसमें थोड़ी आपको दिक्कतें हो सकती हैं, बट उसके भी चांसेस जो है बहुत ही कम ही होते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो वही मैं जैसा कि मैंने आपको बताया कि हर चीज़ के एडवांटेज भी हैं, डिसएडवांटेज भी हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किसी चीज़ को कितना केयरफुली काम करते हो। ठीक है, केयरलेसली अगर आप कोई भी काम करोगे तो हर चीज़ में डिसएडवांटेज है, और अगर केयरफुली काम करोगे तो देखा जाए तो Tally में कोई डिसएडवांटेज नहीं है अकॉर्डिंग टू मी। ठीक है फ्रेंड्स, I hope कि आप लोग भी जब धीरे धीरे Tally पे वर्क करोगे, Tally जब सीख लोगे तो आपको खुद ही ये रियलाइज़ होगा कि जो मैंने बातें कही आपसे वो कितनी सही थी। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये तो बात हो गई आपके Tally एप्लीकेशन के बारे में। अब जैसा कि मैंने आपको स्टार्ट किया अपने अकाउंट्स की हेडिंग के साथ, मैंने कहा कि अकाउंट्स एक खाता है, एक ऐसा खाता जहाँ पे हमने अपने डे टू डे लाइफ की, अपने बिजनेस से रिलेटेड, अपने जॉब से रिलेटेड सारा ट्रांजैक्शंस एक जगह हम लोग रिकॉर्ड करके मेंटेन करके चलते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो हो गई बात हमारे अकाउंट की कि अकाउंट क्या चीज़ है। मैंने आपको एक शब्द में भी बता दिया अकाउंट्स किस लिए यूज़ होता है, ये भी समझ में आ गया। अब बात करें तो फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगी। ये जो अकाउंट्स है, अगर देखा जाए तो हम सभी के लाइफ से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि आप किसी प्रोफेशन में हो या किसी जॉब में हो तो ही आपकी लाइफ जो है अकाउंट से जुड़ी हुई है, ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड्स। यहाँ पे हर एक एक इंसान अकाउंट से किसी ना किसी तरह से जुड़ा हुआ है। इसका एग्जाम्पल मैं आपको कुछ इस तरह से देना चाहूँगी। फ्रेंड्स, अगर आप जॉब करते हो तो वहाँ आपके ऑफिशियल जितने भी ट्रांजैक्शंस होते हैं वो सारा आपको जो है अपने अकाउंट्स में शो कराना होता है, ऑफिस के अकाउंट में। ठीक है, इसके अलावा जैसे अगर आप बात करें किसी पर्सनल पर्सन की, ठीक है, तो उसके भी अपने अकाउंट्स होते हैं। पर डे उसने कहाँ कितना पैसा खर्च किया, किसको दिया, किससे लिया, ठीक है, कब कितना निकाला, ये सारे भी उसको डेटा रखने होते हैं, तो ये भी अकाउंट्स में ही आता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब बात तो हो गई तो जो है कॉमन सी चीज़ों की जो हर कोई जानता है, लेकिन अब मैं बात वो बताना चाहूँगी जो हर कोई जिस पे ध्यान भी नहीं देता है। अगर आप बात करें एक एग्जाम्पल के तौर पे, एक सिंपल जो एक घर में एक हाउसवाइफ होती है, ठीक है, वो भी जो डे टू डे लाइफ में जो घर चलाती है और घर चलाने के पीछे जो भी उसके छोटे बड़े जो भी खर्चे होते हैं, वो सारे खर्चे वो एक साथ एक जगह मेंशन करके यानी कि रिकॉर्ड करके रखती है, जिससे कि उसको पता चलता है कि उसने पूरे महीने में कितने पैसे में कितने बजट में उसने घर खर्च चलाया। एग्जाम्पल के लिए बात करें, दूधिए को उसने कब कितना जो है पेमेंट किया, कपड़े वाले को, स्त्री वाले को उसने कब कितना पेमेंट किया, कब कितने की वो सब्जी लेके आई, कब कितने की उसने अलग चीज़ों पे खर्चे की, ये सारा के कुछ छोटा बड़ा हिसाब किताब वो रखती है। ठीक है फ्रेंड, तो अब देखा जाए तो उसके भी लाइफ से कहीं ना कहीं अकाउंट जुड़ा हुआ है। क्यों? क्योंकि वो भी हर एक ही लेन देन को यानी कि एक एक ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करके चलती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यही चीज़ है जो आपको सीखनी है, समझनी है। फ्रेंड्स, ऐसे एग्जाम्पल्स मैंने आपको इसलिए दिया ताकि आपको ये ना लगे कि अकाउंट्स आपके बस की बात नहीं है, अकाउंट्स आपके लिए सीखना मुश्किल है या बहुत बोरिंग है या बहुत डिफिकल्ट है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अकाउंट्स आप करते जाइए तो आपको पता चलेगा कि कितना इंटरेस्टिंग है और कितना ईजी है, क्योंकि इस चीज़ से तो हम हर कोई जुड़ा हुआ है। अगर हम बात करें हम खुद की भी एज अ स्टूडेंट अगर बात करें, एक स्टूडेंट भी अगर एक दिन में 500 रुपये लेके निकलता है तो वो भी उसने कब कहाँ कितने रुपये खर्च किया उसको भी उसका हिसाब रखना पड़ता है। भले वो किसी को हिसाब दे या ना दे, लेकिन वो भी इस चीज़ को जो है कैलकुलेट करके चलता है कि हमने इतने रुपए में से कितना बचाए, कितना खर्च किए, कितने दिए, कितने लिए, ये सारी कुछ जानकारी उसको रखनी पड़ती है। तो देखा जाए अकाउंट्स उसके भी लाइफ से जुड़ा हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये तो बात हो गई आपके अकाउंट्स की। ठीक है, अब बात करते हैं हमारे जो अकाउंट्स है, ये अकाउंट्स हमारे कितने टाइप का है। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमारा जो ये अकाउंट्स है बेसिकली अगर हम इसे कहें तो ये टू पार्ट्स में डिवाइडेड है। सबसे पहले आपका ये डिवाइडेड है पर्सनल अकाउंट में, पर्सनल अकाउंट, और दूसरा इम्पर्सनल अकाउंट।
फ्रेंड्स, आप यहाँ पे जैसे कि मैंने अपने बोर्ड पे मेंशन किया कि पर्सनल अकाउंट और इम्पर्सनल अकाउंट, इसे देख करके आपको एक चीज़ तो समझ में आ गया होगा, पर्सनल मतलब व्यक्तिगत, ठीक है, और इम्पर्सनल का मतलब हो गया आपका जो है जो किसी व्यक्ति विशेष का ना हो, ठीक है। अब यहाँ पे आप सोच रहे होंगे, जिन्होंने कॉमर्स पढ़ा होगा या अकाउंटेंसी पढ़ा होगा, तो वो सोच रहे होंगे कि नहीं, हमारे यहाँ पे क्या कहते हैं जो आपका ये अकाउंट्स है ये दो नहीं तीन टाइप का है। तो फ्रेंड्स वो भी गलत नहीं है। रीज़न क्या है उसका, उसके पीछे तो मैं आपको बताती हूँ। उसका सबसे बड़ा कारण है हमारा जो ये अकाउंट्स है ये दो पार्ट्स में तो डिवाइडेड है ही, इसके साथ ही साथ हमारी जो इम्पर्सनल अकाउंट है ये भी हमारा दो पार्ट में आगे चल के डिवाइड हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जो हमारे इम्पर्सनल अकाउंट है ये हमारे रियल अकाउंट यानी कि वास्तविक खाता और नॉमिनल अकाउंट, इन दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, जिसके वजह से हम अकाउंट्स को कहते हैं कि अकाउंट्स के तीन टाइप्स हैं। Number 1 personal account, number 2 real account, number 3 nominal account. ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हो गए आपके तीन टाइप के खाते। अब बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जिन्होंने अकाउंट्स को बहुत ही डीपली पढ़ा होगा, तो सोचते होंगे नहीं यहाँ अकाउंट्स के और भी टाइप्स हैं। तो फ्रेंड्स बेसिकली जो अगर बेसिक वे में आपको बताएं तो ये तीन टाइप जो होते हैं ये हमारे कॉमन है और बेसिकली हम इन्हीं को जानते हैं, ठीक है। और आपको इन्हीं तीनों के तहत आपको पूरे अकाउंट्स में मतलब आपके पूरे Tally पे वर्क करने हैं। तो इसीलिए मैंने आपको पहले ही कहा था कि आपको अकाउंट्स यहाँ पे जो आपको सिखाया जाएगा Tally के अंतर्गत वो बहुत ज़्यादा डिटेल में ना जा करके आपको सिंपल वे में सिखाया जाएगा, जिससे कि आप लोग अपने इस एप्लीकेशन को ईजिली हैंडल कर सकें और अपने इस Tally एप्लीकेशन पे आसानी से काम कर सकें। ठीक है फ्रेंड्स, I hope कि आपको ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी अच्छे समझ में आएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स और भी जो डिटेल्स आपको डीपली जो मिलेगी वो हमारे binary tube के एप्लीकेशन पे मिलेगी, जहाँ पे आप जाके और भी वीडियोस हैं हमारे Tally से रिलेटेड, उसमें वहाँ जाके आप और भी कुछ इसको डिटेल में जान सकते हैं, सीख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आइए चलते हैं आगे, इसके और भी आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं।
ओके फ्रेंड्स, तो आपको इससे जुड़ी और भी जानकारी मैं अपने अगले वीडियो में देना चाहूँगी, ठीक है। तब तक के लिए मेरे अगले वीडियो के लिए आप लोग वेट करें और मेरे इस वीडियो को जो है आप बहुत बहुत पसंद करें। इस वीडियो को आप जैसे जैसे आप देखते जाएंगे, आगे बढ़ते जाएंगे मेरे और भी वीडियोस के साथ, तो आप लोग को और भी सारी इंटरेस्टिंग बातें जानने को मिलेंगी। Thank you friends, आज के लिए नमस्ते।